जय श्री कृष्णा दोस्तों, Life Keeper में आपका स्वागत है। भगवान आपको सदैव खुश रखे, सबका भला हो, किसी का बुरा वक्त न आए। साथियों, अगर किसी का बुरा समय आता भी है तो उसको बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए। बस प्रभु में विश्वास रख के उससे प्रार्थना करते रहो, आपका सब मंगल होगा। साथियों, गीता के अनुसार बुरे वक्त में हर इंसान को ये दो काम जरूर करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने गीता के नौवें अध्याय के बाईसवें श्लोक में कहा है कि जो मनुष्य मेरे पर मन लगाते हैं, मेरा ध्यान करते हैं, मैं उनको वो प्रदान करता हूं जो उनके पास नहीं है। साथ ही जो उनके पास है, मैं उनकी रक्षा भी करता हूं। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में अच्छे और बुरे समय आते हैं। अच्छे समय की तो चर्चा सब लोग करते हैं, लेकिन बुरे समय के बारे में लोग घबरा जाते हैं और वाकई में इसका क्या मूल कारण है, इस पर चर्चा न करके अक्सर लोग कहते हैं कि मेरा समय बहुत खराब चल रहा है, समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं। क्या ऐसा किया जाए जो अपना बुरा समय जल्दी समाप्त हो जाए और अच्छा समय आ जाए। साथियों, लेकिन सच तो ये है कि हम कुछ भी सोचते रहते हैं, क्योंकि हमारे मन में नेगेटिव सोच ही घूमती रहती है। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में बुरे समय के लिए क्या कहा है, आइए हम इस वीडियो में एक कहानी के माध्यम से जानते हैं। दोस्तों, एक गांव में एक बहुत ही गरीब किसान था। वह था तो बहुत गरीब, लेकिन बहुत मेहनती और खुश था। वह रोज सुबह उठकर मंदिर में जाकर केवल 10 मिनट भगवान के आगे हाथ जोड़कर प्रार्थना करता था और उस किसान की पत्नी भी हर रोज उसके साथ मंदिर जाती थी और फिर प्रार्थना करके वह सारा दिन अपने खेतों में काम करता रहता था। उसका जीवन बहुत अच्छा चल रहा था, क्योंकि वह अपनी दिनचर्या सही ढंग से चला रहा था और साथ साथ में हर दिन मंदिर में जाकर भगवान के दर्शन भी किया करता था। अपनी मेहनत से वह कुछ ज्यादा तो नहीं कमा पाता था, लेकिन फिर भी जितना भी कमाता था उसमें वह खुश था और उसमें से कुछ पैसे गरीब लोगों या जरूरतमंद लोगों की भलाई में लगा देता। दोस्तों, एक दिन उस किसान के गांव में बीमारी फैल गई और किसान का इकलौता बेटा बीमार पड़ गया। किसान के गांव में इस बीमारी की इलाज के लिए कोई अच्छा डॉक्टर नहीं था, तो पास के शहर में उस बालक को ले जाया गया। पर शहर के इस अस्पताल का इलाज बहुत ही महंगा था। उस बेचारे किसान के लिए अस्पताल और डॉक्टर का खर्चा आदि दे पाना बहुत ही मुश्किल था और किसान प्रतिदिन हिम्मत हारता जा रहा था।
बहुत दिन हो गए थे, पर उसका बेटा बराबर ठीक नहीं हुआ। फिर एक दिन अस्पताल में बैठे बैठे वह इतना हताश हो गया कि वो जोर जोर से रोने लगा और साथ ही कहने लगा, पता नहीं किस चीज का बदला भगवान मुझसे ले रहे हैं। कभी वह खुद को कोसता तो कभी भगवान को, लेकिन किसान की पत्नी को भगवान पर अटूट विश्वास था। उसको जरूर कुछ उम्मीद थी, लेकिन किसान को आशा की कोई किरण नजर नहीं आ रही थी। साथियों, उस अस्पताल के कुछ दूरी पर ही मंदिर था। किसान की पत्नी हर रोज उस मंदिर में भी प्रार्थना करने जाती थी, लेकिन किसान का मन प्रार्थना करने का नहीं करता था। डॉक्टर ने उस किसान से कहा, आपके बच्चे के इलाज के लिए दस हजार रुपए की आवश्यकता है, पर किसान के लिए इतनी बड़ी रकम इकट्ठा कर पाना मुश्किल था। फिर किसान की पत्नी मंदिर में जाकर भगवान से प्रार्थना करने लगी कि कुछ तो रास्ता निकले, कहीं से तो भगवान मदद करे और उसका बेटा जल्दी ठीक हो जाए। साथियों, एक दिन मंदिर में एक सेठ आया। उसने किसान की पत्नी को कहा कि उसने किसान की बात उस दिन अस्पताल में सुनी थी। उसकी बातों से पता चला कि किसान को दस हजार रुपए की जरूरत है। इस पर सेठ ने अपनी जेब से दस हजार निकाल कर देते हुए बोला कि उसके पास इतने रुपए ही हैं। फिर साथियों, सेठ ने कागज पर अपना पता लिखते हुए कहा, अगर उनको और पैसों की आवश्यकता हो तो वे बेहिचक मांग लें। किसान की पत्नी बहुत खुश हो गई। फिर किसान की पत्नी उत्तर दिया, इस कागज की कोई आवश्यकता नहीं है। वो जानती है कि ये पैसा उसको किसने भेजवाए हैं। जिसने उसे ये पैसे दिए हैं वह परमात्मा उसका हमेशा ख्याल रखेंगे। दोस्तों, इस कहते हैं अटूट विश्वास। ये सबसे जरूरी चीज है जिसे हम अक्सर खो देते हैं। भगवान श्री कृष्ण गीता के नौवें अध्याय के बाईसवें श्लोक में यही कहा है कि जो मनुष्य मेरे पर मन लगाते हैं, मेरा ध्यान करते हैं, मैं उनको वो प्रदान करता हूं जो उनके पास नहीं है। साथ ही जो उनके पास है मैं उनकी रक्षा भी करता हूं। इसलिए यह बहुत जरूरी है कि हम अपने बुरे वक्त में परमात्मा पर भरोसा रखें। इसके अलावा गीता के दूसरे अध्याय के चौदहवें श्लोक में कहा है कि सुख और दुख का भाव इंद्रियों से निकलता है।
ये मौसम के समान है, यानी ये सुख और दुख दोनों ही हमेशा नहीं रहेंगे। इसलिए हमें सुख और दुख का समान भाव से सामना करना चाहिए। दोस्तों, दुख में कभी घबराना नहीं चाहिए। हमेशा भगवान पर भरोसा रखो, ईश्वर सबकी सुनते हैं, आप बस अपना दृढ़ विश्वास बनाए रखना और अपने मन को नियंत्रण में रखकर प्रभु से प्रार्थना करते रहो, फिर आपका कल्याण ही कल्याण होगा। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके सब्सक्राइब जरूर करें और साथ साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि जब भी चैनल पर नया वीडियो आए तो सर्वप्रथम आपको ही मिले। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।